प्रशान सागर और मेरे यूटूब चैनल क्रिपी कंटेंट हिंदी में आपका स्वागत है वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपको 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 ऑनलाइन मूवी देहने पसंद है और आपको अच्छी मूवी धूनने में दिक्कत होती है तो आप टोफू एप की मदद से मूवी अराम से देख सकते हैं एपका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहां से ये एप डाउनलड कर सकते हैं और डिरेक्ट गूगल प्ले स्टोर से भी आप डाउनलड कर सकते हैं बस आपको प्ले स्टोर ओपन करके टोफू एप लिकना है और इंस्टार बटन पर क्लिक करना है इस एप में आप काफी मूविस को एक्स्प्लोर कर सकते हैं चाहे वो इंगली शो हिंदी हो या फिर पंजावी मूवी हो और आउनलाइन भी आप देख सकते हैं और साथ-साथ इसे डाउनलड भी कर सकते हैं वो भी हाई एच्टी क्वालिटी में तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाओ और इस एप को डाउनलोड करो और काफी मूविस को एंजॉय करो बिने किसी रुकावट के बैन और जेन एक मेरिट कपल शादी करके नुई यॉर्क छोड़ देते हैं और टोक्यो चले जाते हैं बैन पेचे से एक फोटोग्राफर होता है जो चाइनिस मॉडल्स की फोटो लेता है और उसकी जॉब टोक्यो में ही होती है वो टोक्यो पहुचने के बाद एक सुनसान रास्ते से जा रहे होते हैं और जेन कार ड्राइब कर रही होती है और बैन सो रहा होता है जेन को लगता है कि वो रासा बटक चुकी है तो वो मैप में देखने की कोशिश करती है लेकिन उसको कार ड्राइब करते वक्त मैप खुलने में दिक्कत होती है तो वो बैंड को जगा देती है और उसका ध्यान थोड़ा ही बटकता है तो उनके सामने एक ड्रावनी से दिखने वारी लड़की आ जाती है और उसको हिट कर देते हैं और उनकी कार कंट्रोल नहीं हो पाती तो वो पेड़ पर जाकर ठुक जाते हैं और फिर जेन और बैन दोनों ही भेश हो जाते हैं थोड़े देर बाद उनको होश आता है तो वो देखते हैं कि उस रोड़ पे कोई भी नहीं है और ना ही किसी का खुण पड़ा है क्योंकि वो लड़की इतनी जोड़ से ठुकी थी तो खुण तो निकलना बनता है बैन कार से बार निकलता है तो वो नोटिस करता है कि उसी गर्दन में काफी दर्द है फिर वो अपने हनीमून कोटेज चले जाते हैं लेकिन जेन उस एक्सिडेंट को भूल नहीं पाती और वो उसी एवेंट के बारे में सोचती है तब ही बैन वहाँ आता है और उसे दिलासा देता है और के साथ वो पिक्स भी लेने लगता है फिर वो जेन को लेकर अपने उफिस जाता है और सभी स्टाफ से मिलाता है और अपने एक दोस्त से भी मिलाता है जिसका नम बुरूनो होता है और वो उनको एक रेंट पर अच्छा गर दिला देता है फिर जेन सुबा उटती है और बैन उसे हनीमून की पिक्स देता है और वो बहुत कुछ होती है और पिक्स देखती है फिर एक दो पिक्स तो सही होती है लेकिन बात में वो नोटिस करती है कि फोटोस में कुछ गोस्ट जैसा धुंतरा दिख रहा है और वो बैन को दिखाती है तो बैन उसे बोलता है कि शायद कैमरा में कुछ खराबी आ गई होगी फिर जेन टोक्यो गूमती है और मारकिट्स भी जाती है फोटोस लेती है और चीज़े एकस्प्लोर करती है फिर वो घर आती है और थोड़ देर बाद बैन की एसिस्टेंट सी को भी वहाँ आ जाती है और वो उसके कैमरे में पिक्स देखती है और बताती है कि इन फोटोस में तो आत्म जैसा कुछ दिख रहा है और साथ साथ ये भी बताती है कि इन पिक्स की पूरी मेगजिन उसको बॉइफरेंड बनाता है और बोलती है कि कल शाम में मैं तुमें उसे इंट्रिडूस करा सकती हूँ फिर वो सब डिनर पर जाते हैं और जैन उसके एक्स बॉइफरेंड एडम से पता लगाने की कोशिश करती है उन फोटोस के बारे में लेकिन इस बारे में ज्यादा बात नहीं हो पाती अगले दिन बैन मॉडलस का शूट करता है और वो कैमरा में उस लड़की को नोटीस करता है लेकिन फ्रेम में उन मॉडलस के अलावा कोई नहीं होता तो वो इस पर जाता ध्यान नहीं देता और उसके बाद फिर से करदन में दर्द फील करता है जेन बेन की असिस्टेंट के साथ उसके बॉइफरेंट के आफिस जाती है और वो वहाँ देखती है कि फोटोशॉप के तुरू ये लोग उन फोटोज में आत्माओ की इमेज आइट करते हैं तो वो उसके बॉइफरेंट से पूछती है कि क्या मैं जान सकती हूँ कि आप ये फोटोस लाते कहां से हो तो वो जेन को बताता है कि लोगों को ऐसे डरावनी मैगजिन देखने में मज़ा आता है और इससे हम अच्छा बिसनस कर लेते हैं तो जेन बोलती है कि इसका मतलब ये सब फोटोस फेक हैं तो वो बोलता है कि नहीं मैंने ऐसा नहीं कहा और उसे अपने बच्पन की फोटो दिखाता है जिसमें एक औरत की आतमत दिख रही है और बताता है कि ये फोटो मैंने सबसे पहले पबलिश की ती और ये एकदम रियल है जेन बोलती है ये बस एकी फोटो है जो रियल है तो वो बोलता है कि आओ मैं तुम्हें कुछ दिखाता हूँ वो जेन को एक रूम में ले जाता है जहां उसने तरवाज़ों पर कुछ उतंतर मंतर की चीज़ा रखे हुई होती है और वो बोलता है कि इस कमरे में सबी असली इमेज़ेज है जेन वो फोटो देखने लगती है तो वो बोलता है कि ये आत्मा हमें फोटो के तुरू कांटक करने की कोशिश करती है क्योंकि इनके कुछ अदूरे काम पूरे नहीं होते और बोलता है कि भला गोई आत्मा क्यों इतनी कोशिश करेगी कि वो फोटोस में आए क्योंकि उसका गोई अधुरा काम पूरा नहीं हुआ है इसकी बास सुनके जेन थोड़ा डरने लगती है बेन रेड रूम में फोटोस की नेगेटिव पर काम कर रहा होता है और उसके फेस पर कैमिकल गिर जाता है और वो देखता है कि उसका फेस अपूरा खून में ही हो गया है तब भी वहाँ उसकी असिस्टेंट सीख को आ जाती है तो वो देखता है कि उसका फेस बिल्कुल सही है और टावल भी साफ है ये उस चुडल का पहला इंडिकेशन था जेन मैट्रो से अपने घर जारी होती है तब भी उसे मिरर में उस चुडल की पड़चाय दिखती है जिससे वो बुरी तरह डर जाती है फिर घर बोचने के बाद वो देखती है कि बैन परेशान बैठा है और साथ में उसकी असिस्टेंट भी वहा होती है फिर सीको वहां से चली जाती है और बैन जेन को बताता है कि उस दिनके फोटो शूट पूरा बरबाद हो गया है और काफी नुकसान हो गया है जेन फोटोस देखती है तो उन फोटोस में भी वो ही आत्माव की पड़चाए्ध दिख रही होती है और जेन बेन को बोलती है कि उस ने उस लड़की को देखा जिसको उसने ठोक दिया था वो दोनों परेशान रहते हैं लेकिन बेन उसकी बात पर यकिन नहीं करता और उन दोनों में लड़ाई हो जाती है सुबाउट कर भी वो दोनों बात नहीं करते और बैन अपनी गर्दन के इलाज के लिए डॉक्टर के पास जाता है और वहाँ नर्स देखती है कि इसका वेट इतना ज्यादा कैसे आ रहा है जेन बाहर ही होती है और बैन अपने अपार्टमेंट में फोटोस पे काम कर रहा होता है तब ही उसे किसी की फुस्फुसानी की आवाज आती है और जेन उसे कॉल करती है जेन को कॉल पर शक होता है कि वहाँ कुछ गड़बर है और बैन देखता है कि पर्दों के पिछे वो चुड़ाल बैटी है जिसे वो जोर से चिलाता है और जेन भागते हुए अपने अपार्टमेंट पहुशती है फिर वो देखती है कि बैन खामोश एक चेर पे बैटा है और वो बिलकुल ठीक होता है फिर जेन और बैन उन स्पिरिट्स की फोटो को डिसकस करते हैं और जेन उसे बताती है कि ये फोटोस में दिखती आत्मेंट असली है और वो डिसाइट करते हैं कि वो मिश्टर मुरासे के पास जाएंगे जो इन आत्मों की फोटोस पर आर्टिकल लिख चुका था फिर वो उसे घर जाते हैं और अपनी प्रॉलम उसे बताते हैं वो बोलता है कि ये आत्मा किसी से या तो बहुत प्यार करती है और या तो बहुत नफरत करती है इसलिए ये मरने के बाद भी पीछर नहीं छोड़ती फिर तभी मुरा से अजीब हरकते करने लगता है जैसे उसके अंदर किसी की आत्मा आ गई हो और बैन और जेन डर के वहाँ से निकल जाते है फिर बैन अपने शूट के लिए निकल जाता है और जेन घर आकर बैन के फोटो शूट को देखती है और एक बील्डिन को नोटिस करती है जो कि बैन का ओफिस होता है पिर वह वहाँ जाती है और पोलरोड कैमरा से उस चूड्यल को डूडने की कोशिश करती है फिर वह एक फोटो में कैपचर हो जाती है और जेन डर के मारे भागने की कोशिश करती है तब भी दर्वाजा जोर से बंद हो जाता है जिस वज़ा से एक फोटो फ्रेम नीचे गिर जाता है और वो देखती है कि इस फ्रेम में वोई लड़की है जिससे उसका एक्सिडेंट हुआ था और वो फोटो फ्रेम परटती है तो देखती है कि उस फोटो का शूट बैंड ने करा है फिर वो बैंड से सवाल करती है कि तुम इसे जानते हो तो वो बोलता है हाँ ये मेरे आफिस में थी और हम दोनों रिलेंजिशिप में आ गए थे और हर वक्त साथ रहते थे और बताता है कि उसके पिता जी ने हमें अकसेप्ट नहीं किया था और कुछ समय बाद उसके पिता जी की मौत हो गई जिस वज़ा से वो पागसी होने लगी थी और खुद को चोट पुचाने लगी थी मैं ये सब हैंडल नहीं कर पाता था और उसे अलग होने की कोशिश करता था वो मुझे हर जगा फॉलो करती थी और हमेशा नशे में रहने लगी थी जिस वैसे मैंने उसे छोड़ दिया था फिर वो बोलता है अब सब तुमारे साथ है मैं वापस वो सब नहीं करूँगा फिर जेन मान जाती है और उसे माफ कर देती है फिर बैन को ब्रुनो कॉल करता है और बताता है कि उसने आज महकुमी को देखा था तो बैन को लगता है कि वो जिन्दा है एडम जो बैन का दूसरा दोस्त होता है वो एक लड़की का शूट कर रहा होता है तब भी वो नोटिस करता है कि कैमरा में कुछ दुंदला आ रहा है और वो दुंदला पन उसकी आँख फोड़ देता है जिस वैसे उसकी मौत हो जाती है तब भी ब्रुनो बैन को एडम के बारे में बता रहा होता है और उसे किसी के फुसफुसानी की आवाज आने लगती है फिर थोड़ी देर बाद ब्रुनो बैन को कॉल करके घर बुलाता है और बैन और जेन देखते हैं कि घर में कुछ ठीक नहीं है तब भी ब्रुनो महां आता है और भागते होगे खिड़के से कूच जाता है और वो भी मर जाता है बैन और जेन अपने अपार्टमेंट जाते हैं और उनको एक कोरे डिसीव होता है और उसमें उनकी वैटिंग फोटोग्राफ्स होती है बैन जेन को शेयर चोड़ने के लिए बोलता है लेकिन जेन उसे बोलती है कि शायद छोड़के कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि ये आत्मा हमें हर जगा फॉलो करेगी फिर वो डिसाइट करते है कि वो मैगुमी के घड़ जाएंगे और कुछ सुराख ढूंडेंगे और अपने प्रॉबलों को दूर करेंगे लेकिन वहां मैगुमी की लाश उन्हें मिलती है और वो दोने डर जाते है फिर रात में बैन को मैगुमी बहुत डराती है जिससे वो थोड़ा साइको सा होने लगता है और डरने लगता है लेकिन जेन मैगुमी की आत्मा पर चिलाती है कि हमें अकेला छोड़ दो तब भी बैन वी थोड़ा ठीक हो जाता है फिर वो मेगुमी की बॉड़ी को जला देते हैं और जेन सुबह खुशी से उड़ती है क्योंकि उसे लगता है कि अब सब ठीक है वो पोलोराइट कैमरा में उसे ट्रिडल को देखती है जो देरे देरे जेन की फोटोस फ्रेम में जारी होती है और एक रूम में उसे पुराना बैग मिलता है जिसमें एक कैमरा होता है और इसमें वो जो देखती है वो शौक हो जाती है तब ही बैन वहाँ आता है और जेन उसे उस कैमरा की फोटोस दिखाती है जो कि ब्रूनो और एडम की होती है और वो मेगुमी के साथ जबर्दस्थी कर रहे होते है जेन बैन को एक थपड मारती है और वो उसे सब बताने लगता है बैन बताता है कि वो पागल होने लगी थी और मेरा पीछा नहीं छोड़ रही थी तब ही एडमों बृर्णों बैन को बोलते हैं कि उनके पास नीनकी गोलिया हैं तुम मैगुमी को वो खिला दो बैन मैगुमी को एक ड्रिंक के बहाने एक रूम में बुलाता है और उसे वो ड्रिंक पिलाता है जिससे वो जाधा होश में नहीं रहती और Adam और Bruno उसके साथ जबर्दिस्थी करने लगते हैं और Ben उनका पूरा वीडियो बनाता है मैगुमी इतना होश में नहीं होती और वो बस Ben Ben पुगारती है ये सब सुनकर जेन को गुस्सा आता है और वो डिसाइड करती है कि वो Ben के साथ नहीं रहीगी और वो उसे हमेशे अगले छोड़ के चली जाती है तब ही Ben को गुस्सा आता है और वो Polaroid कैमरा से मैगुमी को डूडने लगता है तब ही कैमरा उसके हाँ से छूटता है और एक फोटो किलिक हो जाती है जिसमें Ben कैप्चर होता है और वो देखता है कि मैगुमी उसे कंदों पर बैटी है वो अपनी बॉड़ी जटकने लगता है और अपनी गर्दन पर हाई वोल्टेज करन लगा लेता है उस ट्रिडल को हटाने के लिए फिर कुछ समय बाद वो पागल खाने में जुका हुआ बैटा होता है और नर्स आती है और उसको इंजेक्शन लगा के चली जाती है फिर दरवाजे के मीरर पर दिखाई देता है कि मैगुमी की आत्मा बैन के ओपर अबी भी बैटी हुई है तो दोस्तों ये इस टी शटर्म 2008 मुवी की एक्स्प्लेनेशन इंस्टेगराम और फेजूप पर आप मुझे कनेट हो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल लाएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छे लेगी तो इससे लाइक करें शेयर करें और कमेंड में अपना सुझाफ दें सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाए नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए धन्यवाद